नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Competition Community के इस CGPSC mains concept series में। आज हम पढ़ने वाले Science. Science में हमने एक क्वेश्चन लिया है जो कि फिजिक्स से है। प्रकाश विद्युत प्रभाव अर्थात फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट एवं सौर सेल के रूप में इसका उपयोग हमको देखना है। तो ध्यान रखिएगा, ये एक क्वेश्चन है जो कि इस प्रकार के क्वेश्चन साधारणतः पूछे जाते हैं। तो ध्यान रखिएगा, क्या है प्रकाश विद्युत प्रभाव एवं इसी का उपयोग हमको देखना सौर सेल के रूप में, यानी फोटोवोल्टिक सेल के रूप में इसी का एप्लीकेशन को हमको देखना है। तो सबसे पहले बात हम ये समझते हैं कि प्रकाश विद्युत प्रभाव होता क्या है। ठीक है, देखिएगा, अगर परिभाषा में आप पढ़ेंगे, किसी धातु के सतह पर प्रकाश के पड़ने पर या प्रकाश के गिरने पर अगर वहां से कोई भी इलेक्ट्रॉन का विस्थापन होता है तो उस इलेक्ट्रॉन के विस्थापन के दिशा के विपरीत दिशा में इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो होता है और इसी प्रभाव को हम प्रकाश विद्युत प्रभाव कहते हैं। अर्थात प्रकाश के कारण, ध्यान रखिएगा, प्रकाश के कारण जो कि एक क्या है, विद्युत चुंबकीय तरंग है, यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। उस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के कारण जो कि किसी एक धातु पे आपतित होता है अर्थात इंपोज होता है, तो उस धातु की सतह से एक इलेक्ट्रॉन को वहां से विस्थापित कर देता है और उसी इलेक्ट्रॉन के विस्थापन के विपरीत दिशा में क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो होता है। इसी पूरी चीज को कहते हैं प्रकाश विद्युत प्रभाव और इसी चीज का एप्लीकेशन होता है सोलर सेल में। ठीक है, तो सबसे पहले हम इस प्रश्न को दो हिस्से में बांट रहे हैं। ठीक, पहला है प्रकाश विद्युत प्रभाव। देखिए, चीजों को लिखना तो समझ में आता है, मैं आपको पहले समझाऊंगा, ठीक, एक डायग्राम के माध्यम से बताऊंगा कि ये होता क्या है, उसके बाद हम उसको डिफाइन करेंगे। चलिए, हम एक धातु की प्लेट ले लेते हैं। ये देखिए, एक धातु की प्लेट है। अब इस धातु के प्लेट में हम यहाँ पर कुछ एटम्स बना ले रहे हैं। ध्यान रखिएगा, ये एटम्स है येलो कलर में, ठीक, एक एटम है और इसी एटम के अंतर्गत यह प्रोटॉन न्यूट्रॉन है। अब देखिए, अब यहाँ पर हम ये इलेक्ट्रॉन बना ले रहे हैं, ये जो बाहरी बाहरी एरिया में, ठीक है। और इसी प्रकार की संरचना बहुत सारे होती है, ध्यान रखिए, ये केवल एक नहीं है, यहाँ पर भी है एटम्स, पूरे एटम्स ही है, ये पूरे एटम्स है। इलेक्ट्रॉन, ध्यान रखिएगा, इसके बाहरी इलाके में क्या है, इलेक्ट्रॉन, ठीक है। ये है एटम, एक सिंगल एटम, और इस सिंगल एटम में ये जो आप देख रहे हो ये है इलेक्ट्रॉन। अब समझिए, ये है सूर्य, ये क्या है, सूर्य। सूर्य से जो रेज निकलती है जो यहाँ इंपोज होगी, ठीक, ध्यान रखिएगा, ठीक, ध्यान रखिएगा, ये क्या है, सन रे, सन रे अर्थात सूर्य का प्रकाश।
सन रे अर्थात सूर्य का प्रकाश। और आपको पता है कि सन रे जो बना होता है बंडल ऑफ बंचेस, यानी कि बंडल ऑफ फोटोन से बना होता है। तो ये फोटोन है, क्या है? फोटोन का बंडल है। और फोटोन में क्या होता है? फोटोन में एनर्जी होता है। ध्यान रखिएगा, फोटोन में एनर्जी जो है, ठीक, स्टोर होता है। वो फोटोन एक प्रकार का एनर्जी है, यानी सन रे जो है, सूर्य का प्रकाश एक प्रकार का एनर्जी है। जब ये सूर्य का प्रकाश, ठीक, इस धातु के समझिए मेटल पे यानी धातु पे पड़ रहा है या धातु की प्लेट पे पड़ रहा है, तो इसमें से, ठीक, ये जो एटम है, इस एटम से एक इलेक्ट्रॉन जो है यहाँ से डिस्प्लेस हो जाएगा, ठीक है, और ये इस तरफ इधर गति करने लगेगा दूसरे सिरे की ओर, ठीक, ध्यान रखिएगा, दूसरे सिरे की ओर गति करने लगेगा। तो अगर मान लीजिए इलेक्ट्रॉन अगर इस तरफ जा रहा है तो इलेक्ट्रॉन के विपरीत दिशा में, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, इस चीज को समझ लीजिए। इलेक्ट्रॉन अगर जिस दिशा से दूसरी दिशा की ओर जा रहा है तो समझिए कि इलेक्ट्रिसिटी इसके विपरीत दिशा में फ्लो हो रहा है। अब इसी कंसेप्ट को देखिएगा, चूंकि ये है सन यानी सूर्य, यानी सूर्य की किरण के माध्यम से, ठीक है, सूर्य की किरण जिसमें क्या है, एनर्जी है, किस रूप में, फोटोन के रूप में है। उसी फोटोन एनर्जी ने क्या किया, एक इलेक्ट्रॉन को यहाँ से डिस्प्लेस कर दिया, फिर वो डिस्प्लेस होते होते आगे की ओर जा रहा है। तो ध्यान रखिएगा, ठीक, इस डिस्प्लेसमेंट के अपोजिट साइड इलेक्ट्रिसिटी बहती, यानी कि ठीक करंट का फ्लो होता है, ठीक है। और इसी प्रभाव को हम प्रकाश विद्युत प्रभाव कहते हैं। देखो, प्रकाश के कारण इस धातु की प्लेट में विद्युत का प्रवाह होने लग गया, ठीक है, लेकिन ये सामान्यतः सभी धातुओं में नहीं होता है, ठीक है, ये मोस्टली होता है, किसमें होता है ये भी समझा दे रहा हूं। ये मोस्टली होता है एल्केलाइन धातु पे, ठीक, ध्यान रखिएगा, एल्केलाइन धातु पे अर्थात क्षारीय धातु पे, क्षारीय धातु पे होता है। साथ ही साथ, ठीक है, क्षारीय धातु के अलावा आप जिंक को रख लीजिए, जिंक में भी होता है, ठीक, जिंक बहुत ही फेमस है, ठीक, क्षारीय धातु होता में होता है और जिंक में, यानी कि इन दोनों में, ठीक, प्रकाश विद्युत प्रभाव होता है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होता है। ध्यान रखिएगा, ठीक, प्रकाश विद्युत प्रभाव फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के नाम से जाना जाता है। अर्थात जब कभी भी सूर्य की प्रकाश की किरण जिसमें कि फोटोन के रूप में ऊर्जा संचित होती है, ठीक, वह किसी भी धातु पे, खासकर क्षारीय धातु या जिंक पे, ठीक, जिंक की सतह पे आपतित होती है, तो उस सतह से इलेक्ट्रॉन को विस्थापित कर देती है और इलेक्ट्रॉन के इसी विस्थापन के कारण उसमें इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो होने लगता है और इसी प्रभाव को या इसी पूरे प्रक्रिया को हम प्रकाश विद्युत प्रभाव कहते हैं, क्योंकि प्रकाश के कारण किसी धातु में विद्युत का प्रभाव प्रवाह हो रहा है, ठीक, फ्लो हो रहा है, और यही प्रोसेस है, ठीक है, ध्यान रखिएगा सोलर सेल में, ठीक। तो ये चीज आपको समझ में आ गया। अब इसी चीज को एक छोटा सा डायग्राम बनाइए और इसी चीज को जिस तरीके से हमने बताया उसी तरीके से आप लिख लीजिए, ठीक है। अब आइए आगे हम देखते हैं फोटोवोल्टिक सेल, ठीक, इसके संबंध में समझ लेते हैं। फोटोवोल्टिक सेल, photovoltaic voltaic cell, ध्यान रखिएगा, कॉमनली, कॉमनली कॉल्ड क्या, क्या कहते हैं फोटोवोल्टिक सेल को? ठीक, हम लोग सोलर सेल कहते हैं, सोलर सेल। अब यहां से समझिए, ठीक, फोटोवोल्टिक सेल की बात कर रहे हैं। Photovoltaic cell commonly called solar cell is non mechanical. ध्यान रखिएगा, ये क्या है, एक नॉन मैकेनिकल डिवाइस है। ठीक, photovoltaic cell is non mechanical device which, which convert sunlight, sunlight into electricity. ध्यान रखिए, बड़ा सिंपल सा कंसेप्ट है। ठीक, फोटोवोल्टिक सेल, ठीक, voltaic cell commonly called solar cell is non mechanical device which convert sunlight into electricity. Sunlight को किसमें कन्वर्ट कर देता है? इलेक्ट्रिसिटी में। ऐसा सनलाइट में क्या है? तो सनलाइट आपको पता है, ठीक, आपने पढ़ा होगा कि जो प्रकाश होता है वो ऊर्जा का बंडल होता है। ठीक, कई सारे आपने कंसेप्ट सुना होगा। ठीक है, उसमें एक निश्चित प्रकार का वेव होता है। ये कौन सा वेव है? ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, ध्यान रखिएगा। और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में ये क्वालिटी पाया जाता है कि जिस पे इम्पोज हो वहां पर वो डिस्प्लेसमेंट कर देता है। ठीक, यानी प्रकाश किसी सतह पे, देखिए प्रकाश के हमने दो सिद्धांत पढ़े हैं स्कूल में, एक है कण सिद्धांत यानी पार्टिकल थ्योरी और एक है तरंग सिद्धांत। ठीक है, तो दो तरीके से प्रकाश एक्ट करता है अपने आप को, एक कण के रूप में, एक पार्टिकल के रूप में। और इसका कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है कि वो जब किसी भी सतह पे आपतित होती है तो वहां पर वो इंपोज करता है, फोर्स करता है, उस पर दबाव डालता है। और दूसरा तरंग सिद्धांत, यानी प्रकाश जो है जिस प्रकार तरंग में विवर्तन होता है, व्यतिकरण होता है, ध्रुवण होता है यानी पोलराइजेशन होता है, ठीक, डिफरेंशिएशन होता है, तो इस प्रकार के ठीक जो क्वालिटीज है, कैरेक्टरिस्टिक्स है, जो किसमें होता है, वेव में होता है, उसी के समान इसका भी कैरेक्टरिस्टिक्स है। तो मेरा बस यह बताना है कि सनलाइट, ठीक, ये सनलाइट क्या है, ठीक, ये कंपाउंड ऑफ या कंपोज्ड, कंपोज्ड ऑफ फोटॉन्स है। ठीक, ध्यान रखिए ये कंपोज्ड ऑफ फोटॉन्स है, या मैं इसको कहूं पावर ऑफ सोलर सेल या सोलर एनर्जी, यही रखता हूं, ज्यादा एक्सप्रेस नहीं करता हूं। ठीक, कंपोज ऑफ फोटॉन्स, और ये जो फोटॉन्स है इसी को हम लोग ऊर्जा का बंडल कहते हैं ना। ठीक, इसी फोटोन के कारण, यही तो ऊर्जा है इसमें, ध्यान रखिएगा, और इसी के कारण वो जो इलेक्ट्रिक आपका इलेक्ट्रॉन है वो डिस्प्लेस हो जाता है, और इसी के वजह से ध्यान रखिएगा, ठीक, किसी सतह पे क्या होता है, विद्युत प्रवाह होता है। और आपको ये भी बता दूं कि ये जो फोटोवोल्टिक सेल है, ठीक है, ये बेसिकली किससे बनाए जाते हैं, ठीक, it is made up of, ध्यान रखिएगा, made up of semiconductor, semi कंडक्टर, अर्थात ध्यान रखिएगा किससे, सेमीकंडक्टर। सेमीकंडक्टर का मतलब क्या हो गया, अर्धचालक से इस चीजों को बनाया जाता है। ठीक, देखिए चालकता में उस जिसकी देखिए अर्धचालकता की जो चालकता है वो कुचालक और अर्धचालक के, कुचालक और चालक के बीच की होती है। कंडक्टर और बैड कंडक्टर के बीच का स्टेज है आपका सेमीकंडक्टर। ठीक है, जैसे कि सिलिकॉन, जर्मेनियम, ठीक है, ये सब चीजों से इसको बनाया जाता है। तो ये हो गया हमारा क्या, फोटो इलेक्ट्रिक सेल। विद्युत प्रभाव क्या है, साथ ही साथ इसका उपयोग हो गया हमारे सोलर सेल में। आया समझ में? जो सोलर सेल आप जो है अपने छतों में करते हैं, जिसका आप इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन यानी कि आप उसको बैटरी में स्टोर करते हैं। ठीक है, आप देखेंगे आजकल रेलवे में, ठीक, जितने भी सरकारी विभाग है सब जो है, ठीक, अपनी छतों में सोलर सेल लगा के रखा है, यानी कि वो चाह रहा है ऐसा एनर्जी, ठीक, जिसको आप रिन्यू कर सके। और सोलर पता है सूरज की गर्मी ऐसे ही आ रही है, उस गर्मी को यूज कर लो। ठीक है, हम पसीना बहाने में यूज करते हैं तो सोलर जो पैनल होता है वो उस क्या यूज कर लेता है, ठीक, उसको इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन में उसका यूज कर लेता है। आया समझ में?
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।